तो दोस्तों North Central Railway ने तो अब कबाड़ बेचकर ही रिकॉर्ड कमाई कर डाली है। दरअसल ये लोग अब एक काफी बड़ा कैंपेन रन कर रहे हैं, जीरो scrap मिशन। इस मिशन के तहत जितना भी हो सके, जहां से भी हो सके, सारा पॉसिबल कबाड़ा इकट्ठा करके सीधा सीधा ई ऑक्शन किया जा रहा है। यहाँ पर आप आर्टिकल भी देख सकते हो, साफ साफ बताया गया है railway earns 251 crore rupees just by selling junk. अब इस junk में काफी सारी चीजें डाली गई हैं, जैसे कि ऑलमोस्ट 400 Bogies, जो पुरानी Bogies पड़ी हुई थी रेलवे ने वो सब निकाले, 36 कैरिएजेस भी निकाले, 4 लोकोमोटिव्स इंजन्स भी निकाले गए, और इसके अलावा तमाम सारे जो हमारे आयरन के रेलवे ट्रैक्स होते हैं, लगभग 23,600 मैट्रिक टन्स वो मिला। और वर्कशॉप भी इन्होंने नहीं छोड़ा, यहाँ से भी लगभग 19,000 मैट्रिक टन्स का पूरा आयरन scrap निकाला गया। और ऐसे करते करते टारगेट इनका था कि हम 200 करोड़ तक तो निकाल ही लेंगे, लेकिन 25% ज्यादा प्रॉफिट हुआ है compare to target with 251 crore rupees just by scrap materials. वैसे junk से इतना पैसा आता है, रेलवे ने पैंतीस हजार करोड़ रुपीस कमा लिए थे, जो कि काफी बड़ी अमाउंट है ओवर द लास्ट 10 इयर्स। यहाँ पर 2019 में आर्टिकल भी निकल कर आया था जहां पर साफ-साफ बताया गया था कि जितना junk से पैसा रेलवे ने कमाया है वो तो 3 Northeast स्टेट्स के बजट से भी ज्यादा हाई है। तो आप सोच सकते हो इसमें कितना ज्यादा पोटेंशियल है। बेसिकली रेलवे स्टेशंस की भी एक तरह से सफाई हो जाती है। आपने देखा ही होगा काफी बार लोहे के सरिया, फिर जो पुराने ब्रिज है आधा ही डिमोलिश करके छोड़ दिया जाता है, बचा खुचा ऐसा ही पड़ा है, कोई केयर कोई नहीं करता। सो रेलवे यहाँ पर बेसिकली इनिशिएटिव ले रही है कि हम ये सारा junk निकालेंगे और इससे कमाई भी करेंगे। सो रेलवे के इस तरह के न्यू सोर्स ऑफ इनकम के बारे में आपकी क्या राय है अपनी, डेफिनेटली कमेंट्स में बताइएगा।